जैसे कि लाश्ट एपिसोड में हमने देखा फैंग शाओ जो की लॉंग शू के पीक से है अब ब्लू जू कुई के बीच फाइट होने वाली है फैंग शाओ अपने इंट्रो देता है और अब दोनों के बीच में फाइट शूरू होती है जिस पर फैंग शाओ उस पर तुरण थमला कर देता है लियू उससे बिना डेरे ही उस पर सिर्फ डिफेंस करती है और उनमें बहुत बुरे तरीके से फाइट होने लगती है लेकिन लियू अब भी उस पर बिना अटेक करे ही सिर्फ डिफेंस कर रही थी फैंग उसे चारों तरफ से गेने की कुशिश करता है और उसके चारों और क्रिस्टल बना देता है लेकिन अब लियू उन क्रिस्टल को अराम से तोड़ कर उससे लड़ने के लिए आ गयाती है अब उनके भी सौट फाइट होती है लियू उसे बड़े अराम से हरा देती है अब लियू जू की टॉप 32 में आ गई है लेकिन इस fight से आसपास के elders इसके master से बहुत ज़्यादा नाराज हो जाते हैं क्योंकि ल्यू इसमें बहुत ज़्यादा अक्रुवेल हो गई थी चूचू जियाओ फैंग के पास आकर उसे मज़ाग करने लगता है कि क्या तुम्हें ल्यू पसंद आ गई है और फिर तभी उसका नाम announcement होता है और वो fight के लिए निकल जाता है अब ऐसे ही बहुत सारे matches होते हैं फिर थोड़ी देर बाद सभी students को एक प्रिच से होते हुए कहीं जाते हुए देखते हैं फिर जियाओ फैंग अपना नाम उस qualification board में देखता है वो अपना और टैंग लिंगर यानिकी गोल्ट फिश का नाम देखता है वो खुश हो जाता है क्योंकि कल उसका match होने वाला है शाम हो जाती है वो फिर टैंग लिंगर के पास जाता है वो खुश होकर टैंग लिंगर के पास जाने लगता है लेकिन त्याइंग को वो एक लड़की के साथ देखता है वो लड़का कोई और नहीं ज्याओ फैंग का दोस्त लिंग यूका सीनियर है ये देखकर उसे बहुत ज्यादा गुस्ता आता है लेकिन त्याइंग लिंगर उसके साथ बहुत ज्यादा खुश थी और वो दोनों बहुत ज्यादा खुशी से बातें कर रहे थे ये देखकर जयाओ फैंग के पैरों तलेकी से मिन खिसक जा रही थी और जयाओ फैंग अपने बच्पन को याद करने लगता है कि कैसे गोल्ड फिश और वो एक साथ खेला करते थे अब उदास होता हुआ जयाओ फैंग उसके पास नहीं जाता और वो वहीं पर बैड़ जाता है हम अगले दिन जयाओ फैंग वेसे चूबवाओं को देखते हैं अब उन दोनों के बीच में फाइट होने वाली है लेकिन अभी जयाओ फैंग डिप्रेशन में है क्योंकि अब वो ये सोचने लगा है कि के सभी सोचते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा कमजोर हूँ इसलिए उसने भी मेरा अब साथ छोड़ दिया है उसका बापनेंट पुछता है कि क्या तुम ऐसे ही सोचते रहोगे कि तुम फाइट भी करोगे और वो जयाओ फैंग के अपर तुरन थमला कर देता है और जयाओ फैंग की तलवार तूड जाती है और वो दूर जाके गिरता है जयाओ फैंग का बहुत ज़्यादा गुसा आजाता है इसलिए अब वो तूटी हुई तलवार से ही उससे जाके फाइट करने लगता है लेकिन उसका उपनेंट उसे एक हाथ से ही डिफेंस कर रहा होता है और ज्याओ फैंग बहुत बुरे तरीके से पिट रहा था अब ज्याओ फैंग अपनी मैजिक इस्टिक को निकाल कर उससे लड़ने की कोशिश करता है आपनेंट उसका काफी मजाग उड़ाता है और उसे कहता है कि तुमारे पीक वाले लोग आखिर कैसे कैसे वेपन यूज करते हैं वो भी तुमारे पीक से ही था ना जो कि अपने वेपन को तीन दाई से बनाया रखा था और अब तुम मुझे ए लकड़ी लेकर मुझे मारने आ गए और फिर ज्याओ फैंग साइड में देखता है और गोल्ड फिश्ट अभी भी उसके साथ बातें करते करते हस रही थी अब ज्याओ फैंग को बहुत ज्यादा गुसा आ जाता है वो अपनी मैजिकल स्टिक को एक तलवार की तरह इस्तिमाल करते हुए उस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है और उन दोनों में फिर से लड़ाई होने लगती है और वो दोनों ही एक दूसरे बर भारी पढ़ रहे थे अब इसी लिए उसको आपनेंट फुल पोटेंशन में आकर उस पर हमला कर देता है अब ज्याओ फैंग फिर से कमजोर पढ़ने लगता है और उसे कई मार खाता है अब आपनेंट स्वाट गोल्डन लाइट निकालता है और घायल वे ज्याओ फैंग के उपर काउंटर अटेक करने का सुचता है उसका दो ज्याओ फैंग को समझाता है कि तुम उस लाइट से टेच मत हो जाना लेकिन तभी अचानक से उसकी मैजिकल स्टिक लेकिन तभी निकालता है कर दो कि दूत कर दो खर भी बीड़ कर दो करता। करते हैं? कर दो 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 है पिस आउट